हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम एक face pack plus face scrub two in one मतलब विटामिन सी का जो डोज होता है हमारे स्किन के लिए, ये सब तीनों चीज़ें scrub, face pack plus vitamin C आज हमारे स्किन के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं। तो इसके लिए हमें पहले तो चाहिए ऑरेंज पील पाउडर जो कि होममेड है। आप मार्केट बेस भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने होममेड ये जो मैंने घर पे बनाई है, जिसकी वीडियो मैंने अपलोड करी है। उसके बाद उसमें मैंने थोड़े से मतलब दो टेबल स्पून लिया है एलोवेरा जेल, जिसमें कि ऑलरेडी हल्दी मिली हुई है। आप अगर आपके पास नॉर्मल एलोवेरा जेल है तो आप एक दो पिंच हल्दी ऊपर से ऐड करना। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा लिया है ऑयल, ऑलिव ऑयल, ज़्यादा नहीं लेना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप तो ही यूज़ करो, अदरवाइज़ ऑयली स्किन है तो आप ऑलिव ऑयल स्किप करके खाली रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हो। देख रहे हो आप इसकी कंसिस्टेंसी। इसके बाद इसमें थोड़ा सा राइस फ्लोर यूज़ करना है। यहाँ पे पता नहीं क्या हो गया, कैमरा शायद ऑफ हो गया था, इस वजह से वो क्लिप शूट नहीं हो पाई है। थोड़ा सा राइस फ्लोर ऐड करना है ताकि वो स्क्रबिंग का काम करे अच्छे से। वैसे तो ऑरेंज पील पाउडर भी करता है लेकिन उतना अच्छे से नहीं करता है, इसलिए थोड़ा सा राइस फ्लोर आप इसमें ऐड कर सकते हो। और हमेशा कोई भी स्क्रब हो या face pack हो, आपको फेस पे लगाने से पहले आपको आपका फेस जो है वो अच्छे से क्लीन करना है। यहाँ पे मैंने फेस वॉश करके ये face scrub जो है वो अपने फेस पे अप्लाई करना शुरू किया है। इससे आपको अच्छे से मतलब टाइम दे के थोड़ा सा पाँच मिनट दस मिनट मसाज करनी है पूरे स्किन, जेंटली आपके पूरे स्किन पे मसाज करनी है। जैसे आप स्क्रब करते हो नॉर्मली, राउंड राउंड आपको सर्कल मोशन में मतलब सर्कुलर मोशन में आपका हाथ घुमाना है। इससे क्या होगा, जो ब्लड सर्कुलेशन है ना वो आपके स्किन में वो रेगुलर होगा और उसके वजह से भी स्किन glow करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मतलब स्क्रबिंग कर रहे हैं तो स्किन की जो ऊपर है मतलब टॉप की जो लेयर है वो क्लीन होती है, प्लस मसाज होती है स्किन की तो ब्लड फ्लो अच्छा होता है। इस वजह से क्या होता है, अंदर से भी स्किन glow होने में हेल्प होता है। आप देख रहे हो मतलब मसाज करते टाइम ही आपको वो चेंज फील होगा कि हाँ मेरी स्किन भी glow कर रही है। बचा हुआ ऑलवेज मतलब जो भी face pack हो या फिर स्क्रब हो, मैं हमेशा मेरे हाथों पे भी यूज़ करती हूँ, क्योंकि क्या होता है हमारे हाथ भी बहुत ज़्यादा मतलब हैंड वॉश के या फिर किसी चीज़ के मतलब कारण वो काले काले या फिर उस पर डेड स्किन जम जाती है, तो हाथों पे भी मैं करती हूँ। उसके बाद आपको अच्छे से फेस वॉश करना है, क्लींजिंग करनी है। और जब भी आप फेस वॉश करो या फिर कोई भी face pack लगाओ, आप फेस के लिए ना हमेशा मतलब अलग से फेस टॉवल आते हैं ना, जो माइक्रोफाइबर वाले जो टॉवल होते हैं ना या फिर फेस टॉवल, वो आते हैं मार्केट में अलग से, वो यूज़ कर सकते हो आप।
उसके बाद मैंने थोड़ा सा रोज़ वाटर लगाया है। अगर स्क्रबिंग हो गई है तो एक अच्छा सा मतलब मॉइस्चराइज़र स्किन के लिए मैं तो हमेशा एलोवेरा जेल या फिर रोज़ वाटर यही यूज़ करती हूँ। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना। Thank you for watching this one. I will see you in my next one.